दिवाली के दिन किये गए जारू के ये उपाय आपको बना सकते हैं मालामाल, मा लक्षमी की भी मिलेगी क्रिपा. दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल श्री धार्मिक ज्यान पर, दोस्तों जोतिष शास्त्र में दिवाली पर पूजा के अलावा कुछ उपायों के बारे में भी बताया गया है. इनमें जारू का उपाय बहुत लापकारी माना गया है. जारू का संबंध मा लक्ष्मी से माना जाता है. ऐसे में जारू से जुड़े इन उपायों को करके आप माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं. आए जानते हैं उन उपायों के बारे में. दिवाली के दिन अपनी पुरानी जारू को घर से बाहर निकाल दें और नई जारू खरीद कर यदि आर्थिक तंगी से परेशान हैं, तो दूर करने के लिए दिवाली के दिन तीन जाडू खरीद कर लाएं, और इसे किसी मंदिर में चुपचाप रख कराएं. मान्यता है कि ऐसा करने से धन से संबंधी दिक्कत दूर होती है. दिवाली के दिन पूरे घर की सफाई नई जाडू से ही करना चाहिए. इस सफाई के बाद इस जाडू का कहीं छिपा कर रख दे, जहां लोगों की नजर न जाए. जयोतिश के अनुसार ऐसा करने से घर में लक्ष्मी जी का आगमन होता है. इन बातों का रखना चाहिए खास ध्यान. जाडू का संबंध मा लक्ष्मी से माना जाता है, इसलिए इसे कभी भी जोर से पटकना या फेकना नहीं चाहिए. जाडू का अनादर भी नहीं करना चाहिए. कहा जाता है कि जारू का अनादर करना मतलब मा लक्षमी अनादर करना होता है इस्तिमाल के बाद जारू को कभी भी खड़ा ना रखें इसे हमेशा जमीन में लिटा कर रखना चाहिए जारू को दरवाजे के पीछे छिपा कर रखना ज्यादा सही माना जाता है